दोस्तों आज हम बनाएंगे बेल का शर्पत जो बहुत जादा स्वास्ति वर्दग भी है और साथ में ही डिजेशन को भी अच्छा करता है हेलो फ्रेंड्स मैं शपाले सकते हैं आप सबस्वागत करते हो अपने कोकें घटा पहर तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेस्पीस पसेंद आएं तो मेरा चैनल जरू सब्सक्राइब करना और डेली नोटिफिकेशन के लिए बेल का आइकन भी उदवाना तो इसके लिए मै मैं बेलन से इसको तोड़ दूँगी तो बहुत जरासी मेहनत लगती है बहुत जादा मेहनत भी लगती है और असानी से टूट जाता है तो यह लिजए मैंने सारा बेल पता तोड़ लिया है इसके अंदर का पार्ट आप देखेंगे पीला है इसलिए मैंने बोला था कि पाहर का पोशन भी पीला होना चाहिए तो यह बहुत अच्छा होता है और बहुत मीठा भी होता है तो अब मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ आपको एक चमचा लेना है और इसको स्कूप आउट करना है बिल्कुल इसी तरीके से आपको निकाल लेना है इसका सारा पल्प वैसे तो यह खाने में ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है तो आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं और इसका शर्बत बना के भी आपवसकों रख भी सकते हैं, और जब बी निकल का मै है rap माने है को क्योंकि यह पहले मैस कर लिया है अब मैं ये चम्चे से सारा हटा देती हूँ क्योंकि अब बारी है आपके हाथों के कामगी तो अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देती हूँ और इसको हाथों से हम मसल लेंगे ध्यान रहे हाथ आप पहले दोलें उसके बाहद ही इसको मसलना शुरू करें तो यहाँ पे मैं इसको अच्छे से मसल लूँगी लगबग मैंने यहाँ और देड़ का पानी डाल दिया है और इसको मैं मसलना शुरू करूँगी तो जितने भी बारीक बारीक पार्टिकल्स होंगे वो सब आपको मसलने होंगे ताकि बहुत अच्छा सा ये गूदा जासा हो जाए तो ये देखिए मैंने अच्छा से कर दिया है और इसके जो रेशे हैं ये इतने अलग हो रहे हैं तो अब इन रेशों को हटाएंगे हम रेशों को हटाने के लिए क्या करना है कि एक बाउल लीजे उसके उपार आप एक कॉलेंडर रखिए इस तरीके से और इसको हम चान लेंगे अगर आपके पार थोड़ी चोटी है तो चोटी वाली च्छनी से भी कर सकते हैं बड़ी है तो बड़ी में भी तो आपको इसे अच्छे से चानना होगा ताकि एक दम प्योरी एकदम फाइन प्योरी निकल आए तो मैश करने से ये सब चीजे मैश हो गई अच्छे से और एक प्योरी अब निकल किया जाएगी तो ये लिजे मैंने सारा ही इसको चान लिया और ये जो है ये ऐसे पार्टिकल है जिसमें बीज भी है और जिसमें कुछ रेशा भी है तो इसको मैं उठा के हटा देती हूँ और ये लिजे हमारी प्योरी एकदम से रेडी हो गई है आप चाहें तो इसको फ्रिज में स्टोर करके भी लख सकते हैं तो मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ पहले क्योंकि ये बाउल मेरा थोड़ा छोटा है तो ये लिजे मैंने सारा ही इसमें प्योरी निकाल ली है और ये काफी गाड़ी है दोस्तों अब मैं यहां पर डालूँगी आधी कप चीनी अगर आप चीनी नहीं खाते हैं तो आप इसमें गोड़ भी डाल सकते हैं बहुत हेल्दी आप्शन रहेगा या फिर देसी खान जो होती है आप वो भी डाल सकते हैं तो मैंने यहां पर चीनी डाल दिये और थोड़ा सा यह पानी मैं इसमें डाल देती हूं इस बाउल से जितना भी बचा हुआ है वो सारा इसमें आ जाएगा और इसको आपको इसे अच्छे से चलाना है पहले एक साथ सारा पानी डालेंगे तोड़ा पानी डाल के आप इसको चलाएं यह देजे इसको बन गई है और अब मैं इसे जग में रख दती हूं चाहें तो आप इसे फ्रेजर में फ्रीज भी कर सकते हैं तो यह लेजे मैंने इसमें डाल दिया और साथ में यहां पे मैं तीन ग्लास भर के पानी भी डाल देती हूं बिल्कुल थंडा पानी तो लीजे हमारा शर्वत एकदम बातों बातों में तयार भी हो गया है तो है नहीं है बिल्कुल जटपट से तयार होने वाला बेल का में आपको रात भी देगा तो एक दम जट पैटा में से ठड़ा हैं चाहें तो आप इसमें आइस क्यूब भी डाल सकते हैं तो यह रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईए और मेरे चैनल भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना थैंक यू करके जाल सकते हैं तो